नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे चैनल पूर मुभी गोवर पे दोस्तों आज हम लोग फिल्म रिभ्यू करने वाले हैं जौन अबराहम और इम्रान हासमी श्टारर मुंबई सागा दोस्तों इस फिल्म को डारेट के है संजे गुपता ने और यहाँ पर आपको 80s और 90s के मुंबई की कहानी बताई जाती है और इस फिल्म में दोस्तों डेर सारे टैलेंटेल कलाकार आपको नजर आएंगे जौन अबराहम, इम्रान हासमी, गुलसन ग्रोबर, सुलिन सेठी, महेस माजनेकर, काजल अगरवा, रौनित रॉय, एंड प्रतिक बबबर तो उन सारी चीजों के बारे में आपको यहाँ पर बताया गया है, जौन अबराहम यहाँ पर एक भाई का केड़ार प्ले करते हैं, मतलब कि एक गैंग्स्टर का केड़ार प्ले करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर हमको कहानी यह बताई जाती है कि जौन अबराहम किस तरीके से इस भाई वाले लाइन में आते हैं और भाई वाले लाइन में आने के बाद कौन उनका दोस्त होता है कौन उनका दुस्मन होता है कौन सा पॉलिस वाले उनको सपोर्ट करता है और किस तरीके से पूलिस वाले उनके पीछे पड़े हुए होते हैं वगरा वगरा ये सारी ची मतलब कि इस तरीके की गैंग वाली कहानी भाईगिरी वाली कहानी आपने कई सारी बॉलिवूड की फिल्मों में देखी होगी लेकिन दोस्तों फिर भी कहानी में नया पर ना होने के बापजूद भी फिल्म सुरू से लेके एंड तक हमको अपने साथ जोड़े रखती है बां किरदार प्ले किया जो कि एक बहुत ही पावरफुल नेता है लोग उसके भासन सुनते हैं और काफी यदा यह जो करेक्टर है इंस्पायर है बाला साहब ठाकरे से तो इस किरदार को महिस माजने करने काफी अच्छे तरीके से निभाया है काफी पावरफुल वो लगे हैं और उसी के साथ साथ यहाँ पर जॉन अबराहम जो कि में लीड करेक्टर प्ले कर रहे हैं तो उन्होंने भी अपनी किरदार को बहुत ही डिसेंट वे में निभाया है चाहे उनका स्टार्टिंग के जो सीन से जहां पर वो एक सीधे साधे नौजवान होते हैं या चाहे उस किरदार हैं जैसे कि यहाँ पर प्रतिक बबबर हैं और उन्हें के साथ साथ रौनित रहा हैं तो इन दोनों का काम भी अच्छा है सुनिल सेटी और गुलसन ग्रूबर का बहुत चोटा रोल है काजा लगरवाल यहाँ पर जॉन अबराहम की वाइप बनी हुई है तो उनका यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वो भी कापी मुझको अच्छा लगा तो दोस्तो कुल मिला जुलाकर मैं इस फिल्म को 3 आउट ओ 5 स्टार देना चाहूँगा अगर आप लोगों ने इस फिल्म का ट्रेलर देखने के बाद एक बार सोचा था कि यह फिल्म जब रिलीज करने में कामयाब होती है तो दोस्तों इस फिल्म को 3 आउट ओ 5 स्टार फर मुंबई सागा तो दोस्तों कुल मिला जुलाकर यह था मेरे रिभ्यू मेरे रिभ्यू अगर आप लोग को पसंद आया तो आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब कर हमारे चैनल को मैं फिर मिलूंगा एक नए रिभ्यू के साथ तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम